बिग बॉस 14 में अब जम कर धमाल होना शुरू हो गया है अपकमिंग एपिसोड में नॉमिनेशन के बहाने सिंगल राहुल वैदे ने एक बड़ा मुद्दा उठाया है और वो मुद्दा है नेपोटाजम का जी हाँ दोस्तो राहुल वैदे नॉमिनेशन टास्क में जान कुमार सानू पर हमला बोलते हैं नजर आएंगे उन्होंने जान कुमार सानू को नॉमिनेट करते हुए नेपोटाजम का मुद्दा उठा दिया है बिग बॉस हाउस में वेल अपकमिंग एपिसोड का जो प्रोमो सामने आया है उसमें राहुल वैदे ने जान को नॉमिनेट करते हुए कहा कि जिसको मैं नॉमिनेट करना चाहता हूँ वो है जान मुझे नेपोटिजम से सक्त नफरत है राहुल वैदे की इस बात का सभी घरवाले विरोध करते नजर आते है जी है दोस्तों आज के एपिसोड में आप देखेंगे की राहुल वैदे जान कुमार सानू को निशाना साते हुए कहते हैं कि तुम कुमार सानू के बीटी हो इसलिए मैं तुमें नॉमिनेट करता हूँ क्योंकि मुझे नेपोटिजम से सक्त नफरत है बिग बॉस के घर में जुस तरीके से रिष्टे बनते बिगड़ते नजर आ रहे हैं उसको देखते हुए साफ है कि आगे आने वाले टाइम में ना जाने कब कौन दोस्त बन जा और कब किसका दुश्मन अब जिस तरीके से अब तक जानकुमार सानू राहुल वैदे अच्छे दोस्त बने दिखाई देते थे आप वो दोनों दुश्मन बन चुके हैं ये सब नज़र आया नॉमिनेशन टास्क में जुसमें राहुल वैदे ने जान कुमार सानू को लेकर नेपोटिसम का मुद्दा उठा दिया है बिग बॉस की घर में जी हाँ दोस्तों, नॉमिनेशन टास्क में राहूल वैदे ने यह साफ कर दिया है कि वो जानकुमार सानू को इसलिए नॉमिनीट करना चाहते हैं क्यूंकि वो कुमार सानू के बेटे हैं और निपोटिसम की वज़ा से ही बिग बॉस में आए हैं राहूल वेदे की बात सुनकर जान कुमार सानू भी बेहर शौक्ट नजर आए जान ने राहूल को जवाब देते हुए कहा कि मैं खुशक्समत हूँ कि कुमार सानू मेरे पता है इसके जवाब में राहूल ने कहा कि मुझे जरूरत नहीं कि मेरा बाफ कोई हो जी यां दोस्तों राहूल वेदे और जानकुमार सानू के भी जगड़ग देखने को मिला नومिनेशन टास्क में इस बात पर जानकुमार सानू भी काफी नराज नज़रा आए जस तरीके से कुमार सानू का नाम लिया गया बिक बास के हांस में राहुल वैदे ने साफ तोर पर कह दिया है कि कुमार सानू के बीटे होने की वज़ा से जान कुमार सानू का इस शो में जगा मिली है जिसके जवाब में जानकुमार सानु ने काफी नराज की जताते हुए राहुल वेदे से बोल डाला है कि मेरे बाप पर मत जाना और ना ही उनका नाम लेना इस घर के अंदर वेल नमिनेशन टास्क में राहुल वेदे जानकुमार सानु के बीच और क्या कुछ हुआ इस से जानने के लिए आज रात को आपको देखना पड़ेगा बिग बास का फॉल एपिसोड